ग्रिफित के जीवन से चुड़ी एक सचाही के बारे में जब वो गॉड हैंड के गॉड हैंड बनने के आफर को एकसेप्ट कर अपने बैंड आफ हॉक को सेक्रिफाइस करने के लिए तयार हो गया था और सभी एपोस्नल उन हुमन सेक्रिफाइस की दावत का लुफ उठाते हुए उन्हें वही मार कर खा रहे थे गृफित की बॉडी बे ट्रांस्फार्म हो रही थी तब वो एक सपने में था वो एकलिप्स डैमेंशन से डीप डैमेंशन की तरफ बढ़ रहा था ये उसके लिए ऐसा था जैसे कि वो गहराई में रोशनी से दूर जा रहा हो ये उसकी चेतना ही थी जो ट्रैवल कर रही थी यहीं से वो अपने सभी कॉमेंट्स की मौत को महसूस कर रहा था हर एक दर्द को महसूस कर रहा था ये सब उससे होगर गुजर रही थी जैसे वो उसे छेत कर निकल रही हो इस गहरे डाइमेंशन में उसके अस्तित्व का कुछ इससा ही नहीं बचा जैसे सब कुछ बिखर गया हो लेकिन तब भी उसे कुछ महसूस नहीं हुआ बस गहराई में खोता ही रहा उन गहराईयों में फिर उसे जमे हुए आंसू दिखे उसमें दर्द इतना जैसे कि वो किसी को भी चीर कर रख दे लेकिन उसका दिल जम चुका था उसे कुछ महसूस ही नहीं हुआ फिर उसे लगा जैसे कि कुछ है वहाँ पर जैसे कि कोई भवर हो उसके अंदर उसे बुलबुले से दिखे जो देखने में तो बहलिट की ही तरह थे लेकिन वो बुलबुले थे अंतहीन विचारों के जो इस दुनिया और हर दुनिया से उपजे थे जो इखटा होकर एक विशिश आकार में थे ग्रिफित को लगा कि ये भगवान है इसी जगह पर ग्रिफित की चेतना फिर से आकार लेने लगी दा आडिया ने भी वहाँ आने के लिए उसका स्वागत ही किया और खुद का नाम दा आडिया बताया ग्रिफित को कोई आडिया नहीं था कि वो क्या है क्या वो आडिया आफ एविल है या फिर डिजार्ड गॉड क्या ये बड़ा सा मास का टुकड़ा जो दिल जैसा दिख रहा है भगवान भी हो सकता है दा आइडिया ने बताया कि ये उनका कोर है उनके आसपास जो बड़ा भवर है यही सब कुछ है ये एहसासों का सागर है जो इनसान की आत्मा की गहराई में बसती है एक समान चेतना जो सब में बसती है ये संपून इनसानित की सोच है जो यहां इकटा है ये सागर ही उनके मन में तबी बुराईयों से बना है दा आडिया का जन्म भी उन्हीं विचारों से हुआ इस दुनिया का वेक्तित्व के तौट पर वो खुद ही ये दुनिया है वो अंधेरा भी है जो हर इंसान के भीतर बस्ती है वो आडिया ओफ एवल भी है और वो भगवान भी है ग्रिफित को अब समझ आता है कि वो क्या है जिसका मतलब साफ है कि दा आडिया को इनसानों नहीं बनाया है ये मनिश्यों की ही इक्षा थी जो खौफनांक मंदल वो देख रहा है क्या ये नर्ख है दा आडिया बताते हैं कि लोग इसे नर्ख भी कह सकते हैं लेकिन ये तो संपूर्ण चेतना के कई परतों का सिर्फ उपरी परत ही है और ये जगा उतनी ही इनसानी भी है। हिंसा, अकेलापन, ये जगा सभी नेगेटिव सोच से भरी पड़ी है। ये जगा इनसानी सोच को ही दर्शाती है। ग्रिफित को भी यकीन हो गया कि वो सही कह रहे हैं, वो भी महसूस कर सकता है। लेकिन अभी तक उसे ये समझ में नहीं आया कि दा आइडिया पैदा ही क्यों हुए। आखिर इनसान ऐसी इक्षा को पैदा ही क्यों करेगा जिसे वो भगवान कह सकता है। इसका कारण भी खुद इनसान ही है, वो हर चीज़ की वज़ा ढूनता है, चाहे वो दर्द का हो या उदासी का, या अपने ही जीवन का, या मृत्यों का, आखिर उसकी जिन्दगी में दुख तकलीफ क्यों है, मौत बुरी क्यों है, वो हर चीज़ की वज़ा जाना चाता ह जो उसकी सोच के भी परे हैं, और यही उनके बनने का कारण है, यही दा आडिया करते हैं, वो डेस्टिनी या नियती बनाते हैं, उन्हें इसी के लिए बनाया गया है, वो ही डेस्टिनी को कंट्रूल करते हैं, वो मनिश्यों के इक्षा को पूरा करते हुए, सब की खून से खून को मिलाया ताकि वो वंचावली तयार कर सके जिसने गृफित को जम दिया उसके पैदा होने के रास्ते बनाए गए इतिहास को बदला गया उसके लिए सिच्वेशन बनाए गई उन सभी को प्लान किया गया जो उससे मिलें ये उस नियती का ही फल है कि वो आज दा आइडिया के सामने हैं गृफित को समझ आ गया कि दा आइडिया से मिलना उसकी नियती थी वो दा आइडिया से पूछता है कि आखिर वो उससे क्या चाहते हैं जिस पर दा आइडिया कहते हैं जिसे तुम चाहो मैं तुम्हारे दिल की गहराई में रहता हूँ मैं तुम हैं कि इत Pastor हूँ तुम्हारा हिस्सा हो तुम्हारी मरजी मेरी मरजी तुम्हारा काम ही तुम्हारे वजूत के सात्तुम्हारे लिए होगा या तो वो दुख पुरी अंद्रूनी दुनिया भरी पड़ी है जिससे वो अपने फिजिकल अवतार यानि अपने शेर को अपने मन मतापिक बदल सकता है जो उसके काम के लायक हो और यहां पर वो फैम्टो बन जाता है जो फिर चैप्टर 87 बर्थ में फैम्टो के तोर पर एकलिप्स इमिट मे पैदा होता है यह थे ग्रिफित के पैदा होनी की सचाई और यहां पर यह वीडियो खत्म होती है यह वीडियो आपको कैसे लगी मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताएं अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें चनल पर नए है तो चल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अ